हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करते हैं हमारा जो इलेवेंथ क्लास का जो चैप्टर नंबर फोर चल रहा है उसमें motion in a plane with constant acceleration. और आइए हम राजेंद्र कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना channel physics dot edu dot Rajendra. Channel को लाइक भी कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए। तो चलिए हम बात करते हैं हमारा जो आज का टॉपिक है motion in a plane with constant acceleration. तो देखिए acceleration की बात जब हम करते हैं तो इससे पहले हमें जो है पोजीशन क्या होती है, पाथ लेंथ क्या होती है, डिस्टेंस क्या होती है, डिस्प्लेसमेंट क्या है, वेलोसिटी क्या है, ये पॉइंट जो हमारे पास क्लियर होने चाहिए। तो एक बार हम इसको रिवाइज कर लेते हैं। देखिए पोजीशन क्या, पोजीशन का मतलब लेते हैं फ्रेम ऑफ रेफरेंस, मतलब जहाँ से ऑब्जर्वर देख रहा है या जिसको हम ऑब्जर्व कर लेते हैं, जो किसी पॉइंट के रेफरेंस में हम जब दूसरी बॉडी को लेकर चलते हैं तो वो हमारी पोजीशन होती है। तो और दूसरा हमारा जो पाथ लेंथ या डिस्टेंस क्या होती है, total ground covered by an object with respect to time. किसी दिए गए टाइम में कोई भी ऑब्जेक्ट जितना ग्राउंड तय करता है, कवर कर लेता है, वो उसकी डिस्टेंस होती है, और या उसको हम पाथ लेंथ भी बोलते हैं। और इसको हम यदि मैथमेटिकली लिखना चाहें तो हम क्या लिखते हैं, मान लो यदि हमारे पास डिस्टेंस जो कवर्ड है, पाथ लेंथ है, ग्राउंड एक्स है, तो d x by d t लिखते हैं। हम क्या लिखते हैं, d x by d t. इसके बाद करते हैं हम डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस की बात जब करते हैं तो डिस्प्लेसमेंट साथ ही आ जाता है। तो डिस्प्लेसमेंट होती क्या है, होती तो डिस्टेंस है, लेकिन कितनी डिस्टेंस होती है, दो पॉइंट के बीच की मिनिमम दूरी, मिनिमम डिस्टेंस होती है, लोवेस्ट जो होती है उसको हम डिस्प्लेसमेंट मानते हैं। मतलब वो तो एक तरह से सीधी लाइन होती है, स्ट्रेट लाइन होती है दो पॉइंट के बीच की, तो वो डिस्प्लेसमेंट होता है। और डिस्प्लेसमेंट का फार्मूला भी हमारा सेम ही रहता है, d x by d t with respect to time. फिर बात करते हैं वेलोसिटी की। वेलोसिटी क्या होती है, वो होती है हमारा चेंज इन डिस्प्लेसमेंट या change in distance with respect to time, उसको क्या लेते हैं हम, वेलोसिटी की डेफिनेशन लेकर चलते हैं। और acceleration क्या हो जाएगा हमारे पास, change in velocity with respect to time. अब ये हमारे तीन, तीनों पॉइंट जो है हमारे पास बिल्कुल रिलेटेड है। जो डिस्टेंस जो है पोजीशन से रिलेटेड है, पोजीशन होगी तो हम डिस्टेंस निकाल सकते हैं, और जब हमारे पास डिस्टेंस होगी तो वेलोसिटी निकाल सकते हैं, वेलोसिटी होगी तो acceleration निकाल सकते हैं। तो आज का हमारा यही टॉपिक है, motion in a plane with constant acceleration. तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का topic, motion in a plane with constant acceleration. तो सबसे पहले हम बात करेंगे displacement and position from the velocity. तो चलिए अब इसके टॉपिक के हम जो मेन हमारा पॉइंट क्या है इसके अंदर, तो मेन पॉइंट ये भी डिस्प्लेसमेंट जो हमें हमने अभी आपको बताया डिस्प्लेसमेंट क्या होता है और वेलोसिटी क्या होती है, डिस्प्ले पाथ लेंथ क्या होती है। तो सबसे पहले हमारे पास ये पॉइंट क्लियर होने चाहिए, तभी हम किसी acceleration के बारे में बात करेंगे। तो देखिए जब हमें इस तरह की इक्वेशन निकालनी है तो जैसे हमने अभी थोड़ी देर पहले बात की थी कि वेलोसिटी क्या होती है, तो to get the first two equation we start with the definition of average velocity की हमने डेफिनेशन ली थी। एवरेज वेलोसिटी क्या होती है, delta x by delta t हम लेते हैं। ये एवरेज वेलोसिटी का सिंबल है, वी के ऊपर जैसे बार लगा देते हैं तो ये एवरेज वेलोसिटी का सिंबल होता है। और delta x by delta t का मतलब जो उसके अंदर चेंज आया है, जो डिफरेंस आया है, उसको हम क्या लेते हैं, एवरेज वेलोसिटी की डेफिनेशन हमारी क्या हो जाएगी, average velocity equal change in distance और चेंज इन टाइम, इंटरवल के रूप में हम इसको लेकर चलते हैं। अब जो ये हमारी वैल्यू है, जिनके जो डेल्टा एक्स है, substituting the simplified notation for delta x and delta t, तो जब हम वैल्यू पुट करते हैं तो हमारे पास क्या आएगा देखना, तो ये हमारे पास देखिए ये होता है average velocity x minus x naught divide by two, यानी कि इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन का जो डिफरेंस होगा उसको हम एवरेज में लेकर चलते हैं। तो सॉल्विंग, जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास डिस्टेंस की इक्वेशन क्या होती है हमारे पास, देखिए ये होती है x is equal to x naught plus v naught t, ये होते हैं हमारे पास एक्स की जब हम वैल्यू सोल्व करेंगे। तो देखिए ये कैसे हमने सोल्व किया है। एवरेज वेलोसिटी क्या होती है हमारे पास, देखिए ये होती है average velocity x minus x naught divide by t होती है। अब यही वैल्यू यदि हम यहाँ पुट करना चाहें तो यहाँ पर हम वैल्यू पुट करके इसको सिंपली सॉल्यूशन में ले सकते हैं। तो इसके इसने यहाँ पे क्या किया, सिंपली क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया। देखिए यहाँ पे इसकी जब हम क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो x is equal to हमारे पास एक्स नॉट वी टी आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये सिंपली इसका सॉल्यूशन हो जाता है। एवरेज वेलोसिटी का फार्मूला हमारे पास ही है और इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करना है तो ये सिंपली हमारे पास क्या आ जाती है, इक्वेशन ऑफ मोशन आ जाती है डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट के बारे जब हम बात करते हैं। वेयर द एवरेज वेलोसिटी क्या होगी हमारे पास, एवरेज वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी और फाइनल वेलोसिटी का सम करके जब हम दो से डिवाइड कर देते हैं तो वो होती है हमारी एवरेज वेलोसिटी। यहाँ पे हम एवरेज वेलोसिटी की वैल्यू भी पुट कर सकते हैं। हम नेक्स्ट पॉइंट हम निकालेंगे final velocity from the acceleration and time. तो हमें पता है acceleration की डेफिनेशन क्या होती है, चेंज इन वेलोसिटी और चेंज इन टाइम, ये acceleration की हमारी डेफिनेशन होती है। तो इसी का हम यूज़ करके जो है हम निकालेंगे हमारे पास वेलोसिटी का फार्मूला। सेम वही हमारे पास acceleration की डेफिनेशन क्या होती है, change in velocity. Change in velocity का मतलब जो फाइनल वेलोसिटी में से इनिशियल वेलोसिटी यदि हम घटा दें, मतलब माइनस कर देते हैं और डिवाइड कर देते हैं टाइम से, तो उसको हम क्या बोलते हैं, acceleration बोलते हैं। और acceleration यहाँ पे कांस्टेंट लिया गया है, a is equal to v minus v naught. V मतलब फाइनल वेलोसिटी और we not का मतलब इनिशियल वेलोसिटी और डिवाइड बाय टाइम कर देते हैं। फिर वही हमारे पास इसकी जब हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे जब इस टर्म को क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं ए के साथ टी, मतलब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई में जब लेते हैं तो क्रॉस मल्टीप्लाई करने के बाद हमारे पास ये इक्वेशन आ जाती है v is equal to v naught a t. तो ये वही सेम इक्वेशन है जैसे हमने याद की v is equal to u plus a t, हमने जो equation v is equal to u plus a t वाली हमारे पास जो इक्वेशन थी ना, तो वो सेम इक्वेशन हमारे पास v is equal to u plus a t जो हमने इक्वेशन ऑफ मोशन में ड्राइव की थी वो सेम हमारे पास इक्वेशन सामने आ जाती है। ये फाइनल वेलोसिटी किस पर डिपेंड करती है? वो डिपेंड करती है अभी कितना लार्ज, कितना बड़ा acceleration, जितना ज़्यादा acceleration होगा फाइनल वेलोसिटी उसी के ऊपर डिपेंड करती है। And how long it's last, और कितनी देर ये चलती है उसी पर हमारी फाइनल वेलोसिटी डिपेंड करती है। If the acceleration is zero then the final velocity equal the initial velocity. यदि हम acceleration को जीरो मान लेते हैं तो जो हमारी इनिशियल वेलोसिटी और फाइनल वेलोसिटी क्या है वो सेम होती है। Expected in other word velocity is constant हो जाएगी हमारे पास। If a is negative यानी acceleration negative then the final velocity is less than that the initial velocity. यदि हम acceleration को नेगेटिव मानते हैं, नेगेटिव होता है, तो फाइनल वेलोसिटी हमारी कम होगी किससे, इनिशियल वेलोसिटी से। मतलब इनिशियल वेलोसिटी उस टाइम ज़्यादा होगी और फाइनल वेलोसिटी क्या होगी, कम हो जाएगी। तो जो हमारी पिछली दो इक्वेशन आई हम उनको कंबाइन भी कर सकते हैं। जैसे पहली इक्वेशन हमारी ये थी v is equal to v naught plus a t, v क्या है हमारे पास final velocity, v naught initial velocity, a acceleration है जहाँ पे और t क्या है हमारे पास टाइम है। और इसको फिर हम क्या करते हैं, जो adding v naught to each side of this equation and dividing by two, तो जो ये इक्वेशन है इसमें दोनों साइड हमने क्या ऐड करना है, we not add कर देंगे। इसमें v plus we note करके डिवाइड बाई टू आ गया हमारे पास, और इस साइड भी हमने ऐसे ही करना है we note plus में, ये देखिए ये कैसे आया, ये हमने कैसे करना है we note plus A T, ठीक है ना, डिवाइड बाई टू करना है हमें इसको दोनों, क्योंकि ये बोलता है दोनों साइड दो से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास सिंपली इक्वेशन हमारे पास क्या आ जाएगी, हाफ ए टी स्केयर आ जाएगी हमारे पास, we note plus में हाफ ए टी स्केयर, क्योंकि ये जो दो है हमारे पास तो ये यहाँ पे दिखाया गया है हमारे पास, क्योंकि हमें पता है v plus v naught two divide is equal to average velocity, तो ये एवरेज वेलोसिटी का वैल्यू पुट यहाँ पर कर देते हैं, तो ये आ जाता है हमारे पास कांस्टेंट acceleration के लिए जो इक्वेशन हमें हेल्पफुल होगी। अब हमें पता है कि जो ये वैल्यू हमारी एवरेज वेलोसिटी की, तो यहाँ पे हम वैल्यू पुट करेंगे। ये देखिए ये पॉइंट हमने जो शुरू में लिया था ना, x is equal to x naught, जो डिस्प्लेसमेंट वाली पोजीशन शुरू में ही हमने लिया था, वीडियो को बैक करके आप देख सकते हैं। तो ये वैल्यू हम यहाँ पे पुट कर देंगे। यहाँ पे वैल्यू पुट करने से हमारे पास डिस्टेंस आ जाती है। अब क्या होगा हमारे पास, we else can learn by examining the equation. ये हमारे पास मेन इक्वेशन ये बनती है जो अभी हम निकाली ना, x is equal to x naught plus v naught plus half a t square.
तो इससे हमें क्या पता चलता है कि डिस्प्लेसमेंट किस पर डिपेंड करता है, on the square of the elapsed time and the acceleration is not zero, जैसे कि फिगर में दिया गया हमारे पास। The dragster cover only one fourth of the total distance in the first half of the elapsed time. If the acceleration is zero then the initial velocity equal average velocity. इस केस में हमारे पास ये होगा। देखिए जैसे अगर हम इनिशियल वेलोसिटी देखिए फाइनल वेलोसिटी जो हमारे पास दी गई है ना, इनिशियल और जो दोनों बराबर ले लेते हैं तो फिर इक्वेशन हमारे पास ये बनती है। देखिए इक्वेशन बनेगी और बिकम्स क्या हो जाएगा, x is equal to x plus V naught. यदि हम इनिशियल वेलोसिटी और फाइनल वेलोसिटी को सेम लेकर चलते हैं हम, तो ये थी हमारे पास equation for final velocity from distance and acceleration. अब जो हमारे पास जो नेक्स्ट पॉइंट क्या बनता है, फोर्थ पॉइंट क्या बनता है, इसमें हम निकाल सकते हैं अलजेब्रिक सम किस तरह से निकाल सकते हैं। हमें पता है v is equal to V naught plus A T, जब टाइम की हम बात करते हैं, acceleration में टाइम की बात करते हैं, तो यहाँ से हम टाइम निकालेंगे। देखिए यहाँ से क्या निकालेंगे टाइम, इसको रीअरेंज कर लीजिए। तो यानी कि जो ये इस साइड आ गया हमारे पास v माइनस वी नॉट, तो इस साइड क्या बच गया हमारे पास ए टी, और उधर टी रखने के बाद ए नीचे आ जाएगा। इसको हमने मैथमेटिकली रीअरेंज करना है तो टाइम हमारे पास आ जाएगा। तो जो हमारे पास वी नॉट क्या है हमारे पास वी नॉट प्लस यू, ठीक है ना। तो ये वैल्यू फिर हम कहाँ पुट करेंगे, जो हमारे पास इक्वेशन ये है, इसमें जो है वैल्यू पुट कर देंगे दोनों, वी नॉट की भी और इसकी भी हमारे पास। तो जैसे ही हम वैल्यू पुट करेंगे हमारे पास ये इक्वेशन सामने आती है, v square is equal to V naught square plus में two A into x minus x naught. तो इस आर्टिकल से हमें पता क्या चलता है कि we have to calculate that final velocity depend on how large the acceleration is and the distance over which it's act. For a fixed acceleration, a car that is going twice as fast does not simply stop in twice the distance we take the farther to stop. तो ये था हमारा आज का lesson, motion in a plane with constant acceleration important था, इसलिए हमने इसको कवर कर लिया है। तो नेक्स्ट वीडियो के हम आपके लिए जल्दी हाजिर होंगे, तब तक हम लेते हैं आपसे इजाज़त। जय हिंद।